Jharkhand में नॉमिनेशन का आज मेगा डे है। 24 यानी लगभग 2 दर्जन बीजेपी के उम्मीदवारों ने नामांकन किया है और मौके पे बीजेपी के चुनाव प्रभारी Jharkhand के शिवराज सिंह चौहान भी मौजूद हैं। इनसे सीधे बातचीत करते हैं। सर, आप अपने भाषण में 5 प्रण की बात कर रहे थे, तो एजेंडा जो है क्या होगा? बांग्लादेश से घुसपैठ का मुद्दा उनको भगाने का होगा, बेटियों की सुरक्षा की होगी, कैसे प्रायोरिटाइज कर रहे हैं इसको?
देखिए, Jharkhand की जनता को मोदी जी पर विश्वास है और उनमें जनता की श्रद्धा है। 5 साल में जेएमएम और कांग्रेस की सरकार ने Jharkhand को तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। जो दाना तूफान आ रहा है ना, ये तो 2 दिन में चला जाएगा, लेकिन दाना तूफान से ज्यादा खतरनाक जेएमएम कांग्रेस की Hemant Soren की सरकार है। इसने लूट लिया पूरे Jharkhand को। नोटों के पहाड़ बरामद हो रहे हैं नेताओं के यहाँ से। रोज माता बहनों बेटियों की हत्याएं हो रही है। रांची में सरकार की नाक के नीचे अपहरण, बलात्कार, हत्याएं, विदेशी घुसपैठ, चारों तरफ जनता त्राही त्राही कर रहे हैं। भ्रष्टाचार का आलम यह है कि जल जीवन मिशन का पैसा खा गए ये लोग, मोदी जी ने जो भेजा, मनरेगा का पैसा खा गए ये, प्रधानमंत्री आवास योजना में बेईमानियां की। तो ये जो तूफान है ना दाना, ये तो जाएगा, ये अगर आ गए तो Jharkhand नहीं बचेगा, ये जनता समझ रही है। और इसलिए रोटी, बेटी और माटी की सुरक्षा, ये प्रण है भारतीय जनता पार्टी का। 5 पांडव जैसे 5 प्रण, अन्याय और अधर्म के खिलाफ जो लड़ाई जीतनी है, हमारा प्रण है महिला सशक्तिकरण। इसके लिए गोगो दीदी योजना है हमारी। हमारा प्रण है नौजवानों को रोजगार, 2,87,000 नौकरियां तत्काल हम भरेंगे, कैलेंडर बना के, किस तारीख को परीक्षा और किस तारीख को रिजल्ट और किस तारीख को नियुक्ति पत्र। हमारा प्रण है कानून और व्यवस्था की स्थिति को बेहतर बनाना। बालू जैसी चीज जो बेच खाई इनने, बालू फ्री देना, गरीब को मकान फ्री देना, ये भारतीय जनता पार्टी का प्रण है। 5 साल लगातार इनने लूटने का काम किया है। हमने तय किया 500 रुपया में सिलेंडर और 2 सिलेंडर त्योहार पर फ्री, ये भाजपा का प्रण है। नौजवानों को जब तक रोजगार ना मिले तब तक हमारी सरकार उनके साथ खड़ी रहेगी। तो हम इनको लेके चुनाव के मैदान में उतर रहे हैं। जनता को भारतीय जनता पार्टी पर ही विश्वास है। कार्यकर्ता उमंग और उत्साह से भरे हुए हैं और जनता हमारे उम्मीदवारों के फॉर्म भरा रही है।
मतलब जनता का जो मूड है उससे आप लोगों का भी कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ है।
जनता हमसे आगे है। इस सरकार को बदलने के लिए, बीजेपी की सरकार को लाने के लिए, मोदी जी के डबल इंजन की सरकार और Jharkhand की एनडीए की सरकार ही विकास कर सकती है, ये विश्वास आपको।
धन्यवाद सर।
शिवराज सिंह चौहान साफ तौर से इनका कहना है कि दाना तूफान तो 2 दिनों में चला जाएगा, लेकिन Hemant Soren की सरकार अगर दोबारा आती है तो वो दाना तूफान से भी ज्यादा खतरनाक होगी। शिवराज सिंह चौहान ये कह के गए हैं। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची, aaj tak.